Hello students, आज मैं Tokyo Olympic 2020 से सम्मंधित, कुछ simple simple प्रश्णों का जिक्र करने जा रहा हूँ Tokyo Olympic खेल अभी-अभी संपन हुआ है, 23 जुलाई से 8 अगस तक इसका टाइमिंग था Actually, इसका नाम Tokyo Olympic 2020 है क्योंकि ये 2020 में होने वाला था लेकिन कोरोना के चलते ये 23 जुलाई से लेकर 8 अगस 2021 तक संपन किया गया तो ये एक्ट्वली 32 संस्करन था Olympic Games का जो कि प्रते चार वर्शों में आयूद किया जाता है Students ये किसी भी competition के लिए चाहे वो junior level का हो या senior level का हो तो किसी भी competition के लिए Tokyo Olympic से समय जरूर आएंगे आप इसे ध्यान पूर्वक अगर study कर लेते हैं तो बहुत सारे सवाल आपके इससे हल हो जाएंगे खेल से समंधित अगर कोई सवाल अभी पूछेगा किसी भी परतियुक्ता परिक्षा में तो Tokyo Olympic से जरूर होंगे तो मैं शुरू करता हूँ Tokyo Olympic में भारत को कुल कितने मेडल प्राप्त हुएं यह सबसे पहला सवाल है और सबसे मातपून सवाल है कि आखिर भारत को इस बार कितने Olympic medal प्राप्त हुए तो यह इसका आंसर है साथ एक gold medal दो silver medal और चार bronze medal नेक्स्ट कोशन है Tokyo Olympic 2020 में भारत के लिए स्वर्ण पदक किसने जीता तो यह है जैवलिन थ्रोवर नीरज चोपड़ा यह हर्याना के हैं इन्होंने 87.58 मीटर की दूरी के साथ पर्थम अस्थान प्राप्त किया और इनके नाम एक record बन गया Olympic में कि track and field यानि athletics में वैक्तिगत gold medal जीतने वाले यह पहले भारत यह खिलाड़ी बन गया है तीसरा सवाल है Tokyo Olympic में भारत का कौन सा अस्थान रहा तो भारत का इस बार कुछ अच्छा परदरसन रहा यह 48 यानि 48 पोजिशन में भारत रहा पहले अस्थान पर USA, दूसरे अस्थान पर चाइना, तीसरे अस्थान पर जापान, चौथे अस्थान पर ब्रिटेन और 48 यह अस्थान पर भारत रहा तो इस तरह से अमेरिका का सबसे पहला अस्थान रहा, यह भी सवाल पुछा सकता है कि टोकियो ओलम्पिक में सबसे ज़्यादा पदक किस ने जीता, कौन पर्थम अस्थान पर रहा तो यह अमेरिका उसका आंसर होगा अमेरिका ने 49 गोल्ड मेडल, 41 सिल्वर मेडल और 33 ब्रोंज मेडल जीत कर 113 कुल मेडल प्राप्ट किये अगला सवाल है, मीरा बाइचानू यह कौन है, यह किस राजिसे हैं और इनका टोकियो ओलम्पिक 2020 में क्या अस्थान था तो यह मीरा बाइचानू महिला वेट लिप्टर है, जो 49 किलो वर्ग भार वर्ग में, वो भारत को सिल्वर मेडल दिलाये टोकियो ओलम्पिक में यह अगला सवाल है, रवी कुमार दहिया, यह भारतीए पहलवान है, यह भी हरियाना से है ये 507 किलो वर्ग में भारत को सिल्वर मेडल दिलाया इस उलम्पिक में अगला सवाल है लवलीना बोर्ग एंड कौन है तो लवलीना बोर्ग एंड भारती है महिला मुख्यबाज है जो 70 किलो ग्राम वर्ग में मेडल इन्होंने जिता है यह असम किराने वाली है पीवी सिंधु अगला सवाल है पीवी संधु कौन है और इनका ओलम्पिक में क्या रोल था इस बार तो यह है महिला बैडविंटन खिलाडी यह टोकियो ओलम्पिक में bronze medal इन्होंने जीता है ये आंधर परदिश की रहने वाली है और इन्होंने एक unique record बनाया है भी कि ये पहली भारती ए खिलाड़ी हो गई है जिन्होंने double olympic medal जीता है ये 2016 Rio Olympic में भी silver medal जीती थी bed splitson में और इस बार इन्होंने bronze medal जीता है next question कोशन है बजरंग पुनिया किस खेल से संबंदित हैं तो यह हैं फ्रीस्टाइल रेसलर यानि यह भी एक पहलवान है कुछती करते हैं इन्होंने 65 किलो वर्ग में तोक्यो ओलम्पिक 2020 में भारत को ब्रॉंज मेडल दिलाया यह भी हर्याना से हैं नेक्स्ट कोशन है टोक्यो ब्रॉंज मेडल प्राप्त किया यानि तीसरा अस्थान पर रहा एक भारती होकी टीम का एक रिकॉर्ड बना 41 साल बाद जो पदक तालिका में नाम नहीं हुआ करता था होकी में यह इस बार प्राप्त किया और भारती होकी टीम पिछले बार 1980 में पिछला ओलम्पिक मेडल प्राप्त किया था जो की गोल्ड मेडल था उसके बाद से अभी तक यह टोक्यो ओलम्पिक में अगला प्राप्त किया यह ब्रॉज मेंडल प्राप्त किया पुरुसों के भारती होकी टीम ने महिला भारती होकी टीम एक्शली बहुत अच्छा प्रदसन की और वह चौथे प्राप्त किया पूरे ओलंपिक होकी गेम्स में टोक्यो में वर्तमान में भारतिय पुरुस होकी टीम के कप्तान कौन है यह भी प्रशना सकता है यह है मनपृत सिंग अगला सवाल है अमेरिका के कैलेब ड्रेसल यह इन्हों ने क्या किया है कि टोक्यो ओलंपिक 2020 में सबसे ज गोल्ड मेडल प्राप्त किया और वे अमेरिकन स्वीमर हैं तेराक है नेक्स्ट कोशन है जार्खन के खिलाड़ी कौन कौन से थे जिन्होंने ओलंपिक गेम्स टोक्यो में भाग लिया तो यह हैं तीन खिलाड़ी सलीमा टेटे जो सिम्डिगा जिले से हैं भारतियों महिला राज हैं वो हैं दिपीका कुमारी जो राची जीले से बिलॉंग करती हैं तो यह हमारे जो टोक्यो ओलंपिक हैं इससे संबंधित सवाल हमने इसमें तयार किया था यह बहुत ही इंपोर्टेंट प्रश्न हो सकते हैं इनकी तयारिया आप अच्छी तरह से कर लें यह सवाल में जो करेंट अफियर्स हैं जो किसी भी परतियुक्ता परिक्षा के लिए आते हैं वो आते रहेंगे इसलिए आप इससे जरूर देखें इसे लाइक शेयर और शब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू